दोस्तों आज का जो क्लास है ये ये काफ़ी इम्पोर्टेंट है। इम्पोर्टेंट इसलिए है क्योंकि आज के क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं adjoint of a matrix के बारे में। ठीक है, एडजॉइंट से भी क्वेश्चन डायरेक्टली पूछे जाते हैं निमसेट एग्जाम में या अलग अलग एमसी एंट्रेंसेस एग्जाम में। आईआईटी भी काफ़ी क्वेश्चन यहाँ से पूछता है, गेट के एग्जाम में भी काफ़ी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है, दूसरा चीज़ है कि इन्वर्स जब भी आप निकालेंगे किसी मैट्रिक्स का तो वहाँ भी आपका इन्वर्स का ज़रूरत होगा। तो एडजॉइंट का जो टॉपिक है आपका ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। दूसरी बात कि एडजॉइंट पढ़ने के लिए पहले आपको एक दो टॉपिक पढ़ना होगा। मैं सबसे पहले आपको डिटर्मिनेंट का कुछ नॉलेज होना ज़रूरी है। दूसरी बात कि Minor और Cofactor क्या होता है इसके बारे में भी जानना आपको चाहिए, तभी आपसे एडजॉइंट का क्वेश्चन सॉल्व हो पाएगा। अदरवाइज एडजॉइंट आप किसी मैट्रिक्स का नहीं निकाल सकते हैं। ठीक है, हम वन बाय वन एक को एक दूसरे को हम पढ़ेंगे। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। आपका डिटर्मिनेंट पहला टॉपिक है। डिटर्मिनेंट क्या होता है, तो it is a it is a square matrix. Determinant एक स्क्वायर मैट्रिक्स होता है। स्क्वायर मैट्रिक्स क्या होता है हम बता चुके हैं आपको, जिस मैट्रिक्स का रो एंड कॉलम इक्वल होता है, जैसे two cross two, three cross three, four cross four, ये सारा आपका स्क्वायर मैट्रिक्स हो जाएगा। It is denoted by, इसको डी ई टी और ब्रैकेट में आप डिटर्मिनेंट का नाम लिख दीजिए, या तो दो वर्टिकल लाइन के बीच में इसको हम डिनोट कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है आपका नेक्स्ट है आपका determinant of order two. Order two का डिटर्मिनेंट जो होगा उसमें क्या होगा, A one one, A one two, A two one, A two two, ये चार एलिमेंट का रिप्रेजेंटेशन होगा। अगर इसका हम वैल्यू निकालने की बात करेंगे तो इसको क्रॉस ऐसे मल्टीप्लाई कीजिएगा आप, तो A one one, A two two, फिर माइनस करके इसको क्रॉस कर दीजिएगा तो क्या हो जाएगा, A two one, A one two. Clear. देखिए एक इम्पोर्टेंट चीज़ हम आपको यहाँ से बताते हैं। ये क्वेश्चन आईआईटी एग्जाम में, निमसेट एग्जाम में भी इवन एक बार पूछा जा चुका है क्वेश्चन। क्वेश्चन ये है कि डिटर्मिनेंट और मैट्रिक्स में क्या अंतर है। ठीक है, तो मैट्रिक्स क्या है, कुछ नंबर्स का रिप्रेजेंटेशन है, और डिटर्मिनेंट क्या है, तो determinant is a square matrix, मतलब डिटर्मिनेंट जो है वो मैट्रिक्स का ही एक टाइप है। क्लियर। दूसरा जो डिफरेंसेस है वो ये है कि मैट्रिक्स सिर्फ क्या है, कुछ नंबर का रिप्रेजेंटेशन है, लेकिन जो डिटर्मिनेंट है उसका एक पर्टिकुलर वैल्यू हम निकाल सकते हैं, उसका एक फिक्स वैल्यू होता है। ठीक है, तो उसका वैल्यू कैसे निकालेंगे, जैसे अगर टू क्रॉस टू है तो हम ऐसे करके वैल्यू निकालेंगे। अगर मान लीजिए डिटर्मिनेंट दिया हुआ है Determinant of order three, तो हम इसका कैसे निकालेंगे, तो ऑर्डर थ्री का है तो क्या हो जाएगा, A one one, A one two, A one three, A two one, A two two, A two three, A three one, A three two, A three three. Clear. अब इसका वैल्यू कैसे निकालेंगे, ए वन वन को सबसे पहले आप बाहर कर दीजिए। कौन सा एलिमेंट है, पहला रो पहला कॉलम, तो पहला रो डिलीट कर दीजिए, पहला कॉलम आप डिलीट कर दीजिए। आपके पास ये चार एलिमेंट बच गया, A two two, A two three, A three two और ए थ्री थ्री। माइनस करके आप दूसरे को बाहर निकालिए, ए वन टू को। आप कहेंगे सर माइनस क्यों करेंगे, उसका भी रीजन हम आपको बताते हैं कुछ देर में। ए वन टू पहला रो दूसरा कॉलम, पहला रो डिलीट कर दीजिए, दूसरा कॉलम डिलीट कर दीजिए। आपके पास क्या बचा, A two one, A three one, A two three, A three three. फिर प्लस करके ये बाहर कीजिए आप, तो ये है आपका कितना, नीचे लिख देते हैं हम, ए वन थ्री को आप बाहर कर दीजिए। ए वन थ्री मतलब पहला रो तीसरा कॉलम, पहला रो तीसरा कॉलम डिलीट हो गया। आपके पास रिमेनिंग क्या बच गया, A two one, A three one, A two two और ए थ्री टू। क्लियर। फिर इसका जब हम वैल्यू निकालेंगे तो ये टू क्रॉस टू है, अभी हम आपको बता चुके हैं निकालने के लिए। ऐसे क्रॉस कीजिए, माइनस करके फिर ऐसे क्रॉस कीजिए, तो A two two, A three three minus A three two, A two three minus A one two into, फिर यहाँ से निकालना है तो ये आपका हो जाएगा A two one, A three three minus A three one, A two three. Clear. ये अलग चीज़ है, ये ऊपर का एक्सप्लेनेशन है। प्लस यहाँ से फिर देखिए प्लस करके ये वाला, तो ए वन थ्री इंटू इसका जब निकालेंगे तो ए टू वन को ए थ्री टू से मल्टीप्लाई करेंगे और ए थ्री वन को ए टू टू से करेंगे। A two one A three two minus A three one A two two. ये डिटर्मिनेंट का वैल्यू कुछ इस तरीके से निकाला जाता है। डिटर्मिनेंट आपका एक सेपरेट चैप्टर ही दिया हुआ है, ठीक है, हम वो नहीं पढ़ा रहे, वो तो अलग से हम आपको पढ़ाएंगे डिटर्मिनेंट, लेकिन एडजॉइंट निकालने में या माइनर को फैक्टर निकालने में डिटर्मिनेंट का काफ़ी यूज होता है, इसीलिए हम आपको डिटर्मिनेंट का बेसिक फंडा बता रहे हैं, है ना। आगे चल के आपको हम डिटर्मिनेंट का होल टॉपिक, डिटर्मिनेंट क्या होता है, उसका क्या प्रॉपर्टीज है, उसके बेस पे कौन कौन से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ये होल लेक्चर्स का हम एक अलग से वीडियो आपको प्रो। नेक्स्ट जो टॉपिक है ये है आपका minor and cofactor, minor and cofactor.
जैसे मान लीजिए मेरे पास एक डिटर्मिनेंट दिया हुआ है A one one, A one two, A two one, A two two, ठीक है। अब आप कहेंगे Minor क्या होता है। जैसे हम जानते हैं कि डिटर्मिनेंट का एक फिक्स वैल्यू होता है, जैसे टू बाय टू है तो A one one, A two two minus A two one, A one two लिखते हैं। लेकिन डिटर्मिनेंट में हर एक पोजीशन का अपना फिक्स वैल्यू होता है जिसको हम लोग क्या कहते हैं, Minor के नाम से जानते हैं। और कोफैक्टर जो होता है उस पर्टिकुलर पोजीशन का वो साइन डिसाइड करता है कि वो पॉजिटिव साइन होगा या निगेटिव साइन होगा। क्लियर। तो हम देखते हैं Minor कैसे निकलेगा। तो Minor हमने क्या बताया कि Minor जो होता है वो डिटर्मिनेंट में हर एक पोजीशन का वैल्यू होता है। जैसे आप ए वन वन का Minor निकालेंगे ना तो ये पहला रो पहले कॉलम का एलिमेंट है, तो पहला रो पहला कॉलम आप डिलीट कर दीजिए, पहला रो पहला कॉलम, क्या आपके पास रिमेनिंग बच गया, ए टू टू बच गया, यही ए वन वन का Minor हो जाएगा। उसी तरीके से minor of A one two, minor of A two one और minor of A two two भी हम निकाल सकते हैं। जैसे ए वन टू है तो पहला रो दूसरा कॉलम, पहला रो दूसरा कॉलम आप डिलीट कर दीजिए, क्या बचा आपके पास, ए टू वन बच गया। ए टू वन का है तो दूसरा रो आप डिलीट कर दीजिए, पहला कॉलम डिलीट कर दीजिए, दूसरा रो पहला कॉलम, क्या बचा आपके पास, ए वन टू बच गया। उसी तरीके से अगर ए टू टू का निकालेंगे तो दूसरा रो दूसरा कॉलम आप डिलीट कर दीजिए, क्या बच गया, ए वन वन बच गया। तो ये आपका Minor हो गया। नेक्स्ट अगर आप को फैक्टर निकालेंगे तो cofactor of A one one, ये फॉर्मूला होता है minus one to the power row का नंबर प्लस कॉलम का number into minor of A one one. तो माइनस वन का पावर टू है, ये पॉजिटिव ही हो जाएगा, और minor of A one one क्या निकला है, ए टू टू, तो ये ए टू टू हो जाएगा। Cofactor of A one two, इसी तरीके से cofactor of A two one और cofactor of A two two. अब ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा minus one to the power one plus two, तो three into minor of A one two, A one two का Minor कितना है, ए टू वन है, और माइनस वन का क्यूब है तो जाहिर सी बात है निगेटिव नंबर होगा, तो ये माइनस ए टू वन हो जाएगा। फिर इसका निकालेंगे तो minus one to the power three हो जाएगा, two plus one into A two one का Minor आप देख लीजिए क्या है, वन टू है, तो ये भी आपका माइनस में हो जाएगा, माइनस वन का क्यूब करेंगे तो माइनस हो गया। ये minus one to the power four into A two two का Minor क्या है, ए वन वन है, तो minus one to the power four positive number है होता है, तो ये आपका ए वन वन हो जाएगा। ये आपका Minor एंड। नेक्स्ट नंबर है आपका सिंगुलर मैट्रिक्स। बहुत आसान सा है सिंगुलर मैट्रिक्स का definition. Let A be any square matrix And if determinant of A is zero then it is singular. अगर कोई एक मैट्रिक्स दिया हुआ है और उसका डिटर्मिनेंट अगर हम निकालते हैं, स्क्वायर मैट्रिक्स दिया हुआ है, उसका डिटर्मिनेंट अगर हम निकालते हैं वो जीरो के इक्वल आ जाता है, उसको हम क्या कहेंगे, सिंगुलर मैट्रिक्स कहेंगे। ठीक है, और जीरो के इक्वल नहीं आता है तो उसको हम नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स कहेंगे। अभी पीछे हम एक क्वेश्चन देख रहे थे जिसमें लिखा हुआ था A is non singular matrix. तो नॉन सिंगुलर का मतलब क्या हो गया कि अगर किसी डिटर्मिनेंट स्क्वायर अगर किसी डिटर्मिनेंट का value not equal to zero आता है तो हम उसको क्या कहेंगे, नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स कहेंगे। क्लियर। चलिए क्वेश्चन है इसी पे बेस्ड आपका, for how many values of x in the closed interval minus four से one this matrix is singular. अब सिंगुलर कह रहा है तो सिंगुलर का मतलब क्या है, इसका डिटर्मिनेंट जीरो के इक्वल है दिया हुआ। आप डिटर्मिनेंट का वैल्यू निकाल लीजिए, x का वैल्यू आपका निकल जाएगा माइनस वन माइनस वन ये टू, ये x plus two two. Determinant solve करने के लिए जानते ही हैं, अभी हम बताए थे आपको, थ्री को बाहर कीजिए, ये आपका कितना हो जाएगा माइनस टू, ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा एक्स प्लस टू। ठीक है, minus minus one plus x into, अभी इसको बाहर कर देंगे, ये और ये डिलीट हो गया आपका, तो थ्री टू जा सिक्स हो जाएगा, माइनस इसको इससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, एक्स प्लस थ्री को एक्स प्लस टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, फिर प्लस टू को बाहर निकालेंगे, निकाल लीजिए, पहला रो दूसरा कॉलम डिलीट कर दीजिए, तो ये हो गया आपका माइनस थ्री और ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो ये हो जाएगा एक्स प्लस थ्री। यहाँ से ये टू से टू कैंसिल आउट हो गया, प्लस माइनस है इसीलिए थ्री से थ्री कैंसिल आउट हो गया, और इसका सिंगुलर है तो इसका वैल्यू जीरो हो जाएगा। ये हो जाएगा कितना, थ्री को एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री एक्स है ना, इसको भी आप मल्टीप्लाई कर दीजिए तो ये प्लस में कितना हो जाएगा, ये प्लस में हो जाएगा वन माइनस एक्स, और ब्रैकेट में क्या बच गया सिक्स इंटू इसको मल्टीप्लाई कर लीजिए तो ये आपका आ जाएगा x square x square minus five x, और प्लस में सिक्स आता, माइनस से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो माइनस सिक्स आ जाएगा। ठीक है, यहाँ से प्लस कितना आ गया two x is equal to zero आ गया, यहाँ सिक्स प्लस माइनस ये कैंसिल आउट हो जाएगा, ये हो गया कितना three x plus two x five x plus multiply कर दीजिए इसको, है ना, मल्टीप्लाई करेंगे ये प्लस ये माइनस तो माइनस एक्स स्क्वायर और ये माइनस फाइव एक्स, एक्स से करेंगे तो प्लस एक्स क्यूब और इसको करेंगे तो plus five x square is equal to zero हो जाएगा। Five x plus five x minus ये भी कैंसिल आउट हो गया, क्या बचा आपके पास एक्स क्यूब यहाँ से बच गया और यहाँ से plus four x square is equal to zero, तो एक्स स्क्वायर कॉमन है यहाँ से, x plus four equals to zero, क्लियर। तो x का कितना वैल्यू हो जाएगा यहाँ से, x का दो वैल्यूज हो जाएगा, x square equals to zero तो x का वैल्यू जीरो हो जाएगा, और x plus four equals to zero करेंगे तो x का वैल्यू माइनस फोर हो जाएगा। अब लेकिन देखिए एक चीज़ और कह रहा है कि इस क्लोज इंटरवल में वैल्यू x का क्या होगा। इस क्लोज इंटरवल का मतलब आप समझ रहे हैं, इस क्लोज इंटरवल का मतलब है अगर क्लोज इंटरवल में माइनस फोर माइनस वन दिया हुआ है तो इसका मतलब है क्लोज है तो ये इंक्लूड भी करेगा minus four minus three minus two minus one. कह रहा है कि इसके बीच में कौन सा वैल्यू होगा x का, तो जीरो तो नहीं है इसके बीच में, इसके बीच में सिर्फ क्या है आपका माइनस फोर है। कितना वैल्यू मैच किया, ओनली वन वैल्यू मैच किया, तो वन आपका सॉल्यूशन हो जाएगा। नेक्स्ट टॉपिक जो है वो है आपका adjoint of a matrix. काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये, इस पर ध्यान दीजिएगा। सबसे पहले हम इसका डेफिनेशन लिखते हैं। Let A is equal to A I J be any matrix and C I J be the cofactor of A I I in A. A I I नहीं, A A A I J in A, then transpose of the transpose of the cofactor of the matrix is called is called adjoint of matrix A. It is it is denoted by A D G लिखते हैं, J लिखते हैं और A, ठीक है। That is क्या हो गया, एडजॉइंट ऑफ A अगर हम निकालेंगे किसी मैट्रिक्स का तो ये आपका क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा कोफैक्टर ऑफ ए का होल ट्रांसपोज। क्लियर। जैसे आप देखिए, आपको समझ नहीं आया होगा, हम क्या करते हैं एक मैट्रिक्स मान लेते हैं, let A is equal to A one one, A one two, A two one, A two two, ठीक है। सबसे पहले आप कोफैक्टर बताइए हर एक एलिमेंट का। तो अभी हम कोफैक्टर निकालने के लिए बताए हैं, ए वन वन का कोफैक्टर निकालेंगे तो minus one to the power one plus one into minor इसका निकालेंगे। ए वन वन का माइनर क्या होगा, तो पहला रो पहला कॉलम डिलीट कर दीजिए, ए टू टू हो जाएगा। इसी तरीके से cofactor of A one two निकालेंगे तो माइनस वन का पावर थ्री मतलब माइनस साइन आ जाएगा, और ए वन टू पहला रो दूसरा कॉलम आप डिलीट कर दीजिए तो ए टू वन हो जाएगा। फिर cofactor of A two one निकालेंगे तो ये माइनस हो जाएगा, ए टू वन दूसरा रो पहला कॉलम डिलीट कर दिए तो ए वन टू हो गया, और cofactor of A two two निकालेंगे आप तो कितना निकलेगा आपका cofactor of A two two minus one to the power four positive हो जाएगा। दूसरा रो दूसरा कॉलम आप डिलीट कर लीजिए, ये वन वन हो गया, ठीक है। तो अगर हम आपसे कहेंगे एडजॉइंट ऑफ ए आप निकालिए, तो आप सबसे पहले क्या कीजिएगा, को फैक्टर निकाल लीजिएगा हर एक पोजीशन का, निकाल लिए, अब पुट कर दीजिए यहाँ पे रिस्पेक्टिव पोजीशन पे। ए वन वन पे आपको क्या रखना है, ए टू टू रखना है। ए वन टू पे क्या रखना है, माइनस ए टू वन रखना है। ए टू वन पे माइनस ए वन टू रखना है और ए टू टू पे ए वन वन रखना है। इसका आप क्या करेंगे, ट्रांसपोज कर देंगे। अब ट्रांसपोज करेंगे तो पहला रो पहला कॉलम बन जाएगा, ए टू टू है तो ये माइनस ए टू वन हो जाएगा, ये यहाँ पे कितना हो जाएगा ए वन टू और यहाँ पे ए वन वन। यही आपका क्या हो गया, एडजॉइंट हो गया। देखिए नेक्स्ट जो क्वेश्चन है उसमें आपको कह रहा है इस एस मैट्रिक्स का एस मैट्रिक्स का वैल्यू दिया हुआ है ए बी सी डी, इसका क्या निकालना है आपको, एडजॉइंट निकालना है। एडजॉइंट ऑफ एस आपसे पूछ रहा है। ध्यान दीजिए, अब हम एक शॉर्ट ट्रिक आपको बता रहे हैं, लेकिन ये शॉर्ट ट्रिक जो है ना ये टू क्रॉस टू मैट्रिक्स पर ही अप्लीकेबल होगा, थ्री इंटू थ्री पर अप्लाई नहीं होगा, ठीक है। आप क्या कीजिएगा, यहाँ जो एलिमेंट होगा ए वन वन पर और ए टू टू पर आप उसको स्वैप कर दीजिए। स्वैप का मतलब इंटरचेंज कर दीजिए, मतलब यहाँ पे आप डी लिख दीजिए, यहाँ पे आप ए लिख दीजिए। क्लियर। लिखने के बाद यहाँ पे जो एलिमेंट है ए वन टू पे और ए टू वन पे, वहाँ पे आप माइनस साइन लगा दीजिए, तो ये माइनस हो जाएगा और ये भी माइनस हो जाएगा, यही आपका एडजॉइंट होगा। ये शॉर्ट ट्रिक आप ध्यान रखिएगा। एक बार हम फिर से बताते हैं, आप क्या कीजिएगा, ए वन वन पे ए टू टू पे जो एलिमेंट है उसको इंटरचेंज कर दीजिएगा, डी को यहाँ पे लिख दीजिएगा, ए को यहाँ पे लिख दीजिएगा, लिख दिए। अब ए वन टू पे जो एलिमेंट है और ए टू वन पे जो है वहाँ पे हम दोनों जगह माइनस साइन लगा दिए, तो ये माइनस सी माइनस बी हो गया। देखिए किस ऑप्शन में दिया हुआ है, ये ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे देखिए बाय मिस्टेक हमसे लिखा गया है, ये डी हो जाएगा, है ना, तो आपका ऑप्शन नंबर बी सही हो गया। इस क्वेश्चन में ए दिया हुआ एक मैट्रिक्स आपसे कह रहा है adjoint of three A square plus twelve A निकालिए। तो सबसे पहले आप ए स्क्वायर निकाल लीजिएगा, A square equals to A into A, तो two minus four minus three one, इसको आप मल्टीप्लाई कर दीजिएगा two minus four minus three one से, इधर का रो और इधर का कॉलम कितना हो जाएगा, टू टू जा फोर प्लस माइनस थ्री को माइनस थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो प्लस हो जाएगा, तो ये जाएगा ट्वेल्व और plus four sixteen, minus eight minus eight minus four तो माइनस ट्वेल्व, इसको इससे कीजिए minus six minus three minus nine, इसको इससे कीजिए ट्वेल्व प्लस वन थर्टीन। अब कह रहा है थ्री ए स्क्वायर, कोई दिक्कत नहीं है, निकाल लीजिए three A square, थ्री ए स्क्वायर निकालेंगे आप तो थ्री से मल्टीप्लाई हो जाएगा, यहाँ फोर्टी एट हो जाएगा, माइनस ट्वेंटी सेवन हो जाएगा, थर्टी सिक्स और थर्टी नाइन निकल गया। अब फिर कह रहा है आपसे ट्वेल्व ए निकाल लीजिए, तो ट्वेल्व ए निकालिए। ट्वेल्व ए निकालेंगे तो क्या करेंगे, ए में ट्वेल्व से मल्टीप्लाई कर देंगे, ए दिया हुआ ट्वेल्व से कीजिए तो ये ट्वेंटी फोर हो जाएगा, ये माइनस फोर्टी एट हो जाएगा, माइनस थर्टी सिक्स हो जाएगा और यहाँ से ट्वेल्व हो गया। अब आपसे पूछ रहा है adjoint of three A square plus twelve A. अब आप यहाँ से क्या कीजिए, three A square plus twelve A निकाल लीजिए सबसे पहले। तो क्या करेंगे, दोनों को जोड़ देंगे। कब जोड़ सकते हैं, जब दोनों सेम ऑर्डर का है, क्रॉसपॉन्डिंग एलिमेंट जुड़ जाता है। फोर्टी एट में ट्वेंटी फोर जोड़िए, कितना हो जाएगा, सेवेंटी टू हो जाएगा आपका। ट्वेंटी सेवन में माइनस थर्टी सिक्स को ऐड करना है तो ये ऐड ही हो जाएगा आपका, कितना हो जाएगा ये माइनस सिक्सटी थ्री हो जाएगा ये। क्लियर। अब थर्टी सिक्स में फोर्टी एट जोड़िए, कितना हो जाएगा, एट्टी फोर हो जाएगा, लेकिन माइनस में। थर्टी नाइन में ट्वेल्व को जोड़िए, कितना हो जाएगा, ये फिफ्टी वन हो जाएगा प्लस में। अब आपसे पूछ रहा है adjoint of three A square plus twelve A, हम क्या बताएं टू क्रॉस टू के लिए, आप इस दोनों को स्वैप कर दीजिएगा, इंटरचेंज कर दीजिएगा, तो यहाँ फिफ्टी वन हो जाएगा और यहाँ पे सेवेंटी टू हो जाएगा, और इस दोनों में माइनस से मल्टीप्लाई कर दीजिएगा तो ये एट्टी फोर हो गया और ये आपका सिक्सटी थ्री हो गया। देखिए ये किस ऑप्शन में दिया हुआ है, ये ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है, तो ऑप्शन नंबर बी आपका सॉल्यूशन है। देखिए नेक्स्ट नंबर एक इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है, कह रहा है क्या, ए एक स्क्वायर मैट्रिक्स है ऑर्डर एन का, then ए में अगर एडजॉइंट ए से मल्टीप्लाई करें या एडजॉइंट ए में ए से करें, ये ए के डिटर्मिनेंट इनटू यूनिट मैट्रिक्स के इक्वल होता है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है, आप इसको ध्यान दीजिएगा। उसी पे बेस्ड एक क्वेश्चन दिया हुआ, ए एक मैट्रिक्स दिया हुआ, A into adjoint A is equal to A into A transpose दिया हुआ है, then five A plus three B का वैल्यू पूछ रहा है। ठीक है, तो बारी बारी से हम निकालते हैं। सबसे पहले ए इंटू ए ट्रांसपोज निकाल लेते हैं। ए दिया हुआ है five A three minus B और टू, ये हम कॉलम वाइज आपको बताएं। फिर इसका ट्रांसपोज कर दीजिए तो ये five A row column interchange हो जाएगा, माइनस बी यहाँ आ जाएगा, यहाँ थ्री और टू हो जाएगा। आप मल्टीप्लाई कीजिए इसको तो फाइव ए और फाइव ए तो ट्वेंटी फाइव ए स्क्वायर, इसको इससे करेंगे तो प्लस बी स्क्वायर, इसको इससे करेंगे तो माइनस में कितना प्लस में हो जाएगा ना, फिफ्टीन ए इसको इससे करेंगे तो माइनस टू बी हो जाएगा। अब सेकेंड के साथ कीजिए तो ये हो जाएगा fifteen A minus two B, fifteen A minus two B, fifteen A minus two B. यहाँ से कीजिएगा तो नाइन प्लस फोर थर्टीन हो गया। क्लियर। अब ए इंटू एडजॉइंट ए, क्या फॉर्मूला पढ़े हैं, ए इंटू एडजॉइंट ए का वैल्यू होता है determinant of A into I N. तो हम क्यों ना डिटर्मिनेंट निकाल लें, A into adjoint A is equal to formula होता है determinant of A into I N. N क्या है, जिस ऑर्डर का दिया हुआ है उसी ऑर्डर का एन का वैल्यू होगा, मतलब यहाँ पे इस केस में आई टू हो जाएगा। ठीक है, तो डिटर्मिनेंट ए का वैल्यू अगर हम निकालेंगे तो ये है five A three minus B और टू। आप डिटर्मिनेंट निकालिए, क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते हैं तो फाइव टू जा टेन ए, फिर माइनस करके इसको करके लिखते हैं तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा थ्री बी। ये डिटर्मिनेंट आ गया। नाउ क्या दिया हुआ है, this equals to this दिया हुआ है। Now A into adjoint A is equals to दिया हुआ है ए इंटू ए ट्रांसपोज। तो क्या हो जाएगा यहाँ से, यहाँ से हो जाएगा आपका twenty five A square plus B square fifteen A minus two B, fifteen A minus two B और यहाँ से थर्टीन आ गया। ये इक्वल किसके हो जाएगा, ये इक्वल आपको हो जाएगा determinant A into I N. I N तो हम लिखे ही नहीं, I N मतलब आप ऐसे लिख दीजिए वन जीरो जीरो वन। तो ये किसके इक्वल हो जाएगा, ये इक्वल हो जाएगा ten A plus three B, यहाँ जीरो हो जाएगा, यहाँ भी जीरो हो जाएगा, यहाँ क्या हो जाएगा ten A plus three B हो जाएगा। ठीक है, अब आप इक्वल कर दीजिए इसको। देयरफॉर क्या निकला यहाँ से, अब यहाँ से आप लिख सकते हैं twenty five A square plus B square का वैल्यू किसके equal, ten A plus three B के इक्वल। आप यहाँ से ये भी लिख सकते हैं fifteen A minus two B equals to zero. आप यहाँ से ये भी लिख सकते हैं ten A plus three B का वैल्यू थर्टीन। अब इसको आप सॉल्व कर लीजिए। जब आप इक्वेशन को सॉल्व कीजिएगा ना, जैसे आप पहला और दूसरा इक्वेशन को सॉल्व कर लीजिए तो यहाँ ए और बी का आपका वैल्यू निकल जाएगा। जब आप वैल्यू निकालेंगे ए और बी का तो आपका निकल जाएगा। ये इक्वेशन सॉल्व करने के लिए आप जानते होंगे, टेंथ में पढ़े हैं, फिर भी हम बता देते हैं आपको। जैसे ये दिया हुआ है ना fifteen A minus two B equals zero, दूसरा इक्वेशन है ten A plus three B is equals to thirteen. तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ये टू है, यहाँ पे थ्री है, तो आप इसमें क्या कीजिए, इस इक्वेशन में आप मल्टीप्लाई कर दीजिए, इस इक्वेशन में मल्टीप्लाई कर दीजिए थ्री से और इस इक्वेशन में मल्टीप्लाई कर दीजिए टू से। तो थ्री से करेंगे तो कितना हो जाएगा, forty five A minus six B is equals to zero हो जाएगा। इसमें टू से करेंगे तो twenty A minus प्लस ना, हम्म प्लस थ्री टू जा six b is equal to twenty six हो जाएगा। अब आप क्या कीजिए, दोनों को ऐड कर दीजिए, तो दोनों को ऐड करेंगे दोनों कट जाएगा, ये कितना हो जाएगा sixty five a is equal to twenty six हो गया। तो ए का वैल्यू कितना हो गया twenty six by sixty five, thirteen से कट जाएगा तो ये आ जाएगा आपका टू बाई फाइव। ए का वैल्यू कितना आ गया टू बाई फाइव आ गया। सिमिलरली आप बी भी निकाल सकते हैं, बी जब निकालेंगे आप तो कितना हो जाएगा, आप किसी क्वेश्चन में पुट कर दीजिए, जैसे यहाँ पे हम पुट कर रहे हैं fifteen into a minus two b, ठीक है। ए का वैल्यू कितना है टू बाई फाइव है, यहाँ पे रखेंगे two by five, five three जा फिफ्टीन, सिक्स हो जाएगा ये, तो six minus two b equals to zero, तो six equals to two b, तो बी का वैल्यू आपका कितना हो जाएगा थ्री। आपसे क्या पूछ रहा है, फाइव ए प्लस बी का वैल्यू पूछ रहा है, तो five a plus b is equals to five, a का वैल्यू कितना है two by five plus b का वैल्यू कितना है थ्री, फाइव से फाइव कट गया, three plus two, three plus two आपका फाइव आ गया, तो थ्री प्लस टू फाइव है, तो फाइव आपका आंसर बी में ऑप्शन में दिया हुआ है, ये आपका सॉल्यूशन। चलिए दिया हुआ है a be a complex cube root of unity, complex number का फिर बात है, तो दो बात ध्यान में रखिएगा, one plus omega plus omega square zero होता है और ओमेगा क्यू का वैल्यू वन होता है, ये दो बात ध्यान में रखना है जब भी complex cube root of unity बोलेगा तो। अब दिया हुआ है a equals to a is equals to omega zero zero omega, omega आप कॉमन ले सकते हैं तो क्या हो जाएगा वन जीरो जीरो वन हो जाएगा, है ना। तो आप इसको ओमेगा इंटू I to भी लिख सकते हैं, किसका वैल्यू, ए का वैल्यू। अब आगे देखते हैं क्या पूछ रहा है हमसे। आगे पूछ रहा है आपसे omega to the power hundred, नहीं हाँ omega to the power hundred आपसे पूछ रहा है, ठीक है। तो omega to the power hundred, omega to the power hundred नहीं होगा, ये a to the power hundred होगा यहाँ, ठीक है। A to the power hundred, therefore a to the power hundred करेंगे तो ये क्या हो जाएगा ओमेगा आई टू पर पावर हंड्रेड। इसको आप इंडिविजुअल भी लिख सकते हैं, this into I to पर पावर हंड्रेड, यूनिट मैट्रिक्स पर पावर आप हंड्रेड कीजिएगा तो आई ही हो जाएगा। कुल मिला के आपसे के पास क्या बच गया, I to the power hundred बच गया। अब I sorry omega to the power hundred, omega to the power hundred है तो ओमेगा क्यू हम वन जानते हैं, इसको तोड़ लीजिए, omega cube thirty three into ये नाइन्टी नाइन हो गया, बेस से पावर जुड़ता है तो ये हंड्रेड हो जाएगा आपका। ओमेगा क्यू का वैल्यू कितना होता है वन, तो वन पर पावर हो गया थर्टी थ्री इंटू ओमेगा, तो ये आपका हो जाएगा वन इंटू ओमेगा, ये हो जाएगा ओमेगा, है ना, ओमेगा। तो आप इसको लिख सकते हैं, कुछ यूँ भी लिख दें हम इसको ओमेगा इंटू आई टू, कोई फ़र्क तो पड़ेगा नहीं यूनिट मैट्रिक्स से आप जब मल्टीप्लाई करेंगे तो। ओमेगा इंटू आई टू किसका वैल्यू है, ए का वैल्यू है, तो ये ए आपका सॉल्यूशन हो गया जो ऑप्शन नंबर ए में दे रखा था। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है ये, आप इसको नोट कर लीजिए। और चलते चलते मेरा वीडियो आपको अगर अच्छा लग रहा है, ठीक है, तो प्लीज़ चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।